अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Tadka Shaami kabab roll. बहुत ही यम्मी बनता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाता है। चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं बिना वक्त को ज़ाया किए हुए। तो ये सबसे पहले बात तो ये है कि मेरे पास ये जो डो है, ये लेफ़्ट ओवर डो है तो मैंने सोचा चलो बना लेते हैं, वेस्ट नहीं करना है। तो यहाँ मैंने वो डो को कटिंग कर लेना है। अब इसमें मैंने पाँच पीस कट किए हैं। अब इसकी इसकी मैं बॉल्स बना लूँगी। तो यहाँ मैंने बॉल्स बना लिए हैं। अब मैं इसे बेलूँगी एकदम गोले गोले शेप में। अगर आपको ज़्यादा बड़ा पराठा खाना है तो आप थोड़ा ज़्यादा बड़ा वो कर लें, मुझे नॉर्मल चाहिए तो मैं नॉर्मली बेलूँगी। तो यहाँ मैंने बेल लिया है। तो जैसे साइड में रख के पहले सबसे पहले मैं कबाब को फ्राई कर लूँगी। मैं कबाब भी बना के रखी थी तो इसे फ्राई कर लेना है। तो यहाँ मैंने फ्राई कर लिया है, पराठों को भी सेक लेंगे। यहाँ मैंने डाल दिया है पराठे को आगे पीछे करके बहुत अच्छी तरीके से हमें सेक लेना है, कच्चा बिल्कुल नहीं रहना है। और फिर यहाँ एक साइड से हो जाए तो फिर मैंने यहाँ अंडा फेंट के रखा था, उसमें मिर्च और काली मिर्च का पाउडर डाला था, उसे डाल दें और फिर पलट दें। पलटने के बाद अंडा ज़रूर डालें ताकि जो हमारा रोल का टेस्ट है वो एक्स्ट्रा टेस्ट बढ़ जाए, तो अंडा ज़रूर डालें। फिर आगे पीछे करते हुए इसे हमें सेक लेना है। फिर दूसरा भी ये सारे के सारे पराठे को ऐसे हमें बना लेना है। बनाने के बाद फिर हम इसकी इसकी स्टफिंग को भरेंगे। तो यहाँ मैंने सारे पराठे को वैसे ही फ्राई कर लिया है। अब मैं कबाब को रखूँगी। मैंने डेढ़ डेढ़ कबाब रखा है, आप चाहे तो और डाल दें। फिर प्याज डाल दी है, फिर सॉस डाल दिया, फिर चिली सॉस डाल दिया, फिर ग्रीन सॉस डाल दिया, फिर मेयोनीज़ डाल दी, हरा धनिया ये और ये ग्रीन चटनी ज़रूर डालें, इसकी जान है, रोल की जान है, तो आप ग्रीन चटनी ज़रूर डालें। फिर यहाँ मैं रोल कर दूँगी और बीच में टूथपिक लगा दूँगी ताकि ये खुले ना। फिर ग्रीन चटनी लगाऊँगी, कबाब रखूँगी, ऐसे सारे के सारे मैं रोल को बना लूँगी। और यकीन मानिए ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था और इतना ज़्यादा हैवी हो गया था कि रात को खाना खाने का दिल ही नहीं किया, तो बहुत ही टेस्टी। तो अभी हम इसका तड़का डालेंगे, इसमें तड़का लगाएंगे। तो पैन में, वही पैन में हमें बटर डाल देना है और ग्रीन चटनी सॉस मिक्स करने के बाद अब हम रोल को डाल देंगे। ये स्टेप ज़रूर करिएगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि ये इसका मेन ये है कि जो चटनी है वो पराठे में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाती है, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट रहता है और स्पाइसी जो पन है ना वो भी आ जाता है और रोल में। तो आप ज़रूर करिएगा, बहुत ही यम लगता है। फिर बहुत अच्छे से यहाँ सेक उठा है फिर से, एकदम फ्लफ़ी फ्लफ़ी था, बहुत यम्मी था, मेरे घर वालों को बहुत ज़्यादा पसंद आया। और यहाँ मैंने इसकी कटिंग की तो एकदम इसकी जो अंदर की कोटिंग है बहुत ही ज़्यादा भरी भरी थी। अंडा ज़रूर डालिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी था, ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको ये recipe अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, दुआ में याद रखें।